हेलो गाइस, आज हम बताने जा रहे हैं मनमोहन जी का जीवन परिचय। मनमोहन सिंह एक कुशल राजनेता, विद्वान, अर्थशास्त्री और विचारक भी हैं। वे भारत के तेरहवें प्रधानमंत्री रह चुके हैं। वे दो बार भारत के प्रधानमंत्री बने। इसके अतिरिक्त वे वित्त मंत्रालय में सचिव, योजना आयोग के उपाध्यक्ष, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर, प्रधानमंत्री के सलाहकार और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। मनमोहन सिंह बहत्तर वर्ष की उम्र में प्रधानमंत्री बन गए। Dr. Manmohan Singh ने 22 मई 2004 से प्रधानमंत्री का कार्यकाल आरंभ किया, जो अप्रैल 2009 में सफलता के साथ पूर्ण हुआ। उन्नीस सौ सतासी में मनमोहन सिंह को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। मनमोहन सिंह का जन्म 26 सितंबर 1932 ईस्वी को गाह नामक गांव पाकिस्तान में हुआ था। उनकी माता का नाम अमृत कौर और पिता का नाम गुरुमुख सिंह था। मनमोहन सिंह की पत्नी का नाम गुरुशरण कौर है। उन्होंने 14 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को गुरुशरण कौर के साथ शादी की थी। मनमोहन सिंह की तीन बेटियां हैं। मनमोहन सिंह ने उन्नीस सौ बावन में पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ से बीए किया और अव्वल रहे थे। उन्नीस सौ चौवन में मनमोहन सिंह ने इसी यूनिवर्सिटी में एमए इकोनॉमिक्स से किया और फिर अव्वल रहे। सौ इकहत्तर में वे भारतीय प्रशासनिक सेवा में शामिल हुए और वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय में आर्थिक सलाहकार के तौर पर नियुक्त किए गए। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब पीवी नरसिंह राव प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने मनमोहन सिंह को वित्त मंत्री के पद पर नियुक्त किया। Dr. Manmohan Singh ने देश की अर्थव्यवस्था को एक नई दिशा दी, जिससे देश ने आर्थिक उदारीकरण के युग में प्रवेश किया। सबसे पहले उन्होंने लाइसेंस राज को रद्द कर दिया। उन्नीस सौ अट्ठानवे से सन 2004 के दौरान जब भारत में बीजेपी की सरकार थी, तब वे राज्यसभा में विपक्ष के नेता थे। 2004 में आम चुनाव में लोकसभा चुनाव न जीत पाने के बावजूद मनमोहन सिंह को यूपीए की अध्यक्ष सोनिया गांधी ने भारत के प्रधानमंत्री के रूप में अनुमोदित किया। 22 मई 2004 को उन्होंने पद की शपथ ली। वित्त मंत्री पी चिदम्बरम के सहयोग से मनमोहन सिंह ने व्यापार और अर्थव्यवस्था के विकास की दिशा में काम किया। वर्ष 2007 में भारत का सकल घरेलू उत्पादन 9 परसेंट रहा और भारत दुनिया में दूसरे सबसे बड़ी विकासशील अर्थव्यवस्था बन गया। 2008 में मुंबई पर हुए आतंकवादी हमले के बाद राष्ट्रीय जांच एजेंसी का गठन किया गया। 2009 में ई प्रशासन और राष्ट्रीय सुरक्षा को मजबूत बनाने हेतु भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण का गठन किया गया। भारत अमेरिका परमाणु समझौते के विपक्ष द्वारा बहिष्कार करने के बावजूद सरकार ने यह समझौता किया।
पंद्रहवीं लोकसभा के चुनाव नतीजे यूपीए के लिए बहुत सकारात्मक रहे और मनमोहन सिंह को 22 मई 2009 को एक बार फिर से भारत के प्रधानमंत्री के पद पर चुना गया। 2002 में उन्हें अन्ना साहेब चिरमुले ट्रस्ट की ओर से अन्ना साहेब चिरमुले पुरस्कार से सम्मानित किया गया। उनके द्वारा कुछ किए गए कार्य इस प्रकार हैं। कृषि सुधार, गांव में रोजगार, पर्यटन उद्योग में सुधार, विदेश नीति में सुधार, परमाणु समझौता, योगदान इत्यादि। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe my channel.